प्रीव्यू शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप ये प्रीव्यूज पहली बार देख रहे हैं, जस्ट साइनेजेस का मतलब यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। अगर यहाँ टिक है, जैसे आप देख सकते हैं पिच के नीचे टिक है, इसका ये मतलब है कि जो पिच है वो प्लेयर को सूट करती है। क्रॉस है मतलब वहां पे खराब है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्रॉस मतलब उन, उस प्लेयर का स्पेसिफिक का फॉर्म खराब है। उसके अलावा यहाँ आपको दिख रहा है एक opportunity meter on the top right and risk meter on the bottom right. तो अपॉर्चुनिटी मीटर जितनी ज्यादा ज्यादा उतनी ज्यादा अच्छा, मतलब प्लेयर को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा इन द गेम. जैसे जायसवाल ओपनिंग करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा बढ़ जाती है, या अगर आप कोई ऑलराउंडर का प्लेयर कार्ड देखेंगे तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी ज्यादा होगी, एज लाइकली ज्यादा है कि वो ज्यादा खेलें। रिस्क मीटर एक मिक्स चीज है, बॉलर्स के लिए ज्यादा हो तो बेहतर एंड बैटर्स के लिए कम हो तो बेहतर, क्योंकि अगर बैटर कम रिस्क लेता है मतलब आपको ज्यादा फैंटेसी वैल्यू दे सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं विद जॉस बटलर। वाइल अगर ज्यादा रिस्क ले रहा है मतलब बाउंड्री बोनस पॉइंट्स की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, बट ये भी चांस है कि जल्दी आउट हो जाए। तो रिस्क मीटर जितना कम बेहतर फॉर द बैटर एंड जितना ज्यादा फॉर द बॉलर उतना बेहतर, क्योंकि अगर एग्रेसिव बॉलर है तो विकेट लेने के चांस ज्यादा। एंड रिस्क ड्रॉप का क्या मतलब है कि क्या सिचुएशन में आप इस बैटर को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है although can be cramped with balls close to the body, मतलब अगर कोई पेसर है सामने वाली टीम में जो उस तरीके की बॉलिंग करता है तो आप चांस ले सकते हैं उस स्पेसिफिक बैटर पे। तो ये हुए मतलब इन स्पेसिफिक चीजों का। एंड अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ। बैंगलोर बनाम हैदराबाद का ये मुकाबला खेला जाएगा द चिन्नास्वामी इन बैंगलोर। रेन की है फोरकास्ट, तो समझेंगे कैसे इफेक्ट कर सकता है इस मुकाबले को। But let's get straight into it. Win prediction इस गेम के लिए Royal Challengers Bangalore expected to win this big one. And uh, थोड़ा सा मैं क्यों कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि काफी चेंजेस हो सकती है, तो वो चेंजेस आके इन्हें मदद कर पाए। तब तक इनकी जो कॉम्बिनेशन है सही नहीं बैठी है, बट एकदम ये 51-49 वाला मुकाबला है। अगर आज सनराइजर्स की बैटिंग बैठ गई ऑर्डर में तो फिर से बहुत सारे रन उनके लिए भी बन सकते हैं। अब चलते हैं स्ट्रेट इनटू द प्रीव्यू. उसके पहले इंश्योर कि आप ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन करें, अच्छे खासे कॉन्टेस्ट है एंड कम एंट्री फी में आप ज्यादा यहाँ पे कमा सकते हैं, बड़े-बड़े प्राइजेस यहाँ पे जीत सकते हैं। Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates. And अगर आपने लाइक नहीं किया इस वीडियो को तो अभी जाके कर लीजिए। And remember to comment, share and subscribe अगर आपको एक कंटेंट पसंद आ रहा है। Exchange22 पे भी एक अच्छा खासा लीडर बोर्ड चल रहा है तो जरूर वहां पे पार्टिसिपेट करेगा। अब चलते हैं straight to the tactical corner. अब टैक्टिकल कॉर्नर में हम देखें तो आरसीबी एंड एसआरएच दोनों के लिए आप देखें आरसीबी के middle overs and death bowling बहुत ही ज्यादा वीक, वाइल एसआरएच की मिडिल ओवर्स बैटिंग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। तो यहीं पे इस फेज में काफ़ी यहाँ पे कैप्चरिंग हो सकती है। एसआरएच की बॉलिंग की भी बात की जाए तो उतनी अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग नहीं है। वाइल आप आरसीबी की बैटिंग की बात करें तो ऑल द वे ये पावर पैक्ड है। अगर ये अपने दिन पे चल गए, अभी के लिए मैक्सवेल ग्रीन जो भी खेलते हैं उस स्लॉट में कुछ खास चल नहीं पाए। लेट्स सी विल जैक्स क्या करते हैं वहाँ पे। बट ऑल इन ऑल कहें तो यहाँ पे पैक्ड बॉलिंग है दोनों टीम्स के पास। दयाल के बदले ऑफ कोर्स यहाँ पे टॉपली एक या दो ओवर डालेंगे, but I think power pack teams and अच्छा कर सकते हैं specially in batting conditions and bowlers में भी यहाँ पे उनके लिए एक टफ दिन यहाँ पे हो सकता है। अब चलते हैं आगे की तरफ। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो clear weather expected for this game, पूरा मुकाबला। तो फिर मैं किस रेन की बात कर रहा था? हाँ जी, मैं बात कर रहा था इस रेन की। यहाँ पे होगी रनों की बारिश, बहुत सारे रन यहाँ पे बन सकते हैं वापस। कुछ मैचेस में पिच थोड़ी सी टू पेस थी एंड याद रखिए कि अब we are getting into the phase of the tournament middle second half की तरफ, जहाँ पे पिचेस थोड़ी सी स्लो हो सकती है, तो वो एक फैक्टर है जो रन्स कम कर सकता है। उसके अलावा तो आप डायमेंशंस की बात करें, अब तक अब तक जो पिचेस है उनकी बात करें तो रन्स तो यहाँ पे अच्छे खासे बने एंड इन दोनों टीम्स में बॉलिंग एक बहुत बड़ा कंसर्न है। So you might see a lot of runs again on this game. तो मैं बस वही उसकी ही बारिश की बात कर रहा था। अब चलते हैं दोनों टीम्स के लाइनअप्स की तरफ। तो सिमिलर लाइनअप्स यहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे। फॉर आरसीबी में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यश दयाल वापस आए, क्योंकि लास्ट गेम में काफी खराब गेम था उनके लिए। For the replacements in Akashdeep and क्या थे आकाशदीप, वैशाख विजय कुमार, तो पॉसिबल है कि यश दयाल एक स्लॉट में आ जाए। एंड अब वापस यहाँ पे ग्रीन खेलेंगे, जैक्स खेलेंगे, लेट्स सी, क्योंकि क्या उनको एक एक्स्ट्रा पेस ऑप्शन चाहिए, क्या उनको एक स्पिनर चाहिए, क्या मैक्सवेल खेलेंगे या ग्रीन खेलेंगे, उनके बीच में भी कंटेंशन हो सकता है। सो लेट्स सी, वो स्लॉट्स थोड़े से contentious as far as the foreigners are concerned. And my master 11 पे कम एंट्री फी में अपने स्मॉल लीग्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके जो टॉप कॉन्टेस्ट जहाँ पे आप ज्यादा एंट्री फी भरते हैं, यहाँ पे आप कम एंट्री फी भर के ज्वाइन कर सकते हैं। So good chance for you to save some commission and जो पैसा आप बचाएं वो आपका, because money saved is money earned. And उस जो लीग्स आप ज्वाइन करेंगे उससे आपकी रैंकिंग भी बढ़ जाएगी in the investment leader board. So let's get straight into it and let's understand कि आरसीबी के लिए कौन होंगे वो बड़े प्लेयर्स। विराट कोहली ऑफ कोर्स आपकी बेस टीम में रहेंगे, अच्छे मैचअप से सारे बॉलर्स के सामने। भुवी ने दो बार आउट किया है बट इनका स्ट्राइक रेट भी भुवी के सामने अच्छा खासा, सो मे बी वहां पे एक इंटरेस्टिंग मैचअप बन सकता है। बट उसके अलावा looking at the average against against the team and at the venue, आप इन्हें बेस टीम में बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहोगे। फिर चलते हैं यहाँ पे फैफ डुप्लेसी की तरफ, इनके भी नंबर्स बहुत अच्छे हैं एंड लास्ट गेम में फाइनली कुछ फॉर्म भी इन्होंने वापस पाया। सो ऑफ कोर्स ये भी आपके बेस टीम में बने रहेंगे एंड सामने ऐसे कोई खास थ्रेट्स नहीं अनलेस भुवी जल्दी से आके वो इन स्विंग वाला बॉल डाल दें, बट उसके लिए भी स्विंग ऑन ऑफर होनी चाहिए।
विल जैक्स वापस मेरे हिसाब से टीम में रहेंगे, अच्छे बैटिंग कंडीशंस हैं, इनको यहाँ पे भी एक मौका बिल्कुल मिलना चाहिए। सामने लेफ्टीज उतने सारे नहीं, सो I don't know कि विद द बॉल कितना रोल इनका होगा, बट मैं कहूँगा कि विद द बैट भी काफी रहेंगे आपके लिए अगर एक अच्छा काम यहाँ पे आपको करके दे। रिस्क मीटर थोड़ा सा है, कभी कभार ज्यादा रिस्क लेके खेलते हैं। रजत पाटीदार अच्छे फॉर्म में लगे हैं in the last few games, but अभी भी मेरे बेस टीम में जगह डायरेक्टली नहीं दे पाऊंगा, एज मुझे लग रहा है कि जिस तरीके की बैटिंग है आरसीबी के पास, मे बी उनकी अपॉर्चुनिटी इतनी आसानी से एंड इतने सिंपल सिचुएशन में ना आए। सो, अभी के लिए तो नहीं लूंगा, बट ग्रैंड लीग में डेफिनेटली इन्हें आप कंसिडर करेगा। ग्लेन मैक्सवेल वापस इनका फॉर्म बहुत ही ज़्यादा खराब, एक टाइम तक एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस इनको कंसिस्टेंटली हर गेम में बैक किया मैंने, बट अब तक नहीं के बराबर returns except for the few games जहाँ पे उन्होंने कुछ विकेट्स लिए। एंड वापस विद द बॉल इनका रोल काफ़ी लिमिटेड होगा इस गेम में। सो बेस टीम में रहेंगे क्योंकि वैल्यू आपको दे रहे हैं, but captaincy vice captaincy choice maybe not. Cameron Green if he plays एक इंटरेस्टिंग रोल प्ले कर सकते हैं क्योंकि विल जैक्स मैक्सवेल चाहे दोनों खेले, दोनों में से एक खेले, बट उनकी बॉलिंग वैल्यू यहाँ पे टैप हो जाती है, जिसका ये मतलब है कि इनको एक पेसर जरूर लगेगा एंड कैमरन ग्रीन वो रोल प्ले कर सकते हैं, बट ऑफ कोर्स इनका भी फॉर्म कुछ खास नहीं रहा अब तक, बट अगर आप अगर खेलेंगे तो बेस टीम में जगह इन्हें मिल जाएगी। महिपाल लोमरोर ग्रैंड लीग पे एक अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, जो टीम्स में आपको लग रहा है कि जल्दी विकेट्स गिरेंगे वहां पे महिपाल लोमरोर एंड दिनेश कार्तिक दोनों आ जाएंगे। दिनेश कार्तिक ने हर गेम में आके कुछ ना कुछ अच्छा कंट्रीब्यूशन करके दिया for this team and definitely आप इन्हें ग्रैंड लीग्स में ट्राई कर सकते हैं। बेस टीम में जैसे मैंने कहा लेना मुश्किल होगा क्योंकि एनरिक क्लासेन बहुत ही टॉप फॉर्म में चल रहा है। करण शर्मा एक और ठीक ठाक पे वापस प्रॉब्लम क्या है कि कुछ खास लास्ट गेम्स में उनको मौका मिला नहीं है। ठीक ठाक numbers at the venue, but let's see if he gets a chance or no in this one. फिर है मोहम्मद सिराज, खेल चुके हैं पहले फॉर द सनराइजर्स, इनके होम फ्रेंचाइज की तरफ से, मतलब हैदराबाद में इनकी Ranji team, but of course इनका भी फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है। ये भी एक बैटिंग पिच हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट थोड़ी सी गट फीलिंग है कि in front of Travis Head and in front of Abhishek Sharma, ये अगर वो उनकी बॉल मूव होने लग गई एट द स्टार्ट तो इनका काम वहाँ पे बन सकता है। एंड हमने देखा है कि ट्रेविस हेड ने हर गेम में एक मौका दिया है एंड अभिषेक शर्मा भी काफ़ी रिस्की तो खेल रहे हैं। तो अगर आपका, आपका भी गट फील कुछ ऐसा कह रहा है तो डेफिनेटली इन्हें आप ट्राई कर सकते हो in the slot of one of those two. Reece Topley one match one wicket and two matches two wickets here and ठीक ठाक बॉलर हैं, लास्ट कुछ गेम्स में अच्छी लाइन लेंथ डाल रहे हैं। वर्सेस मुंबई खास गेम नहीं रहा, बट डिसिप्लिन, डिसिप्लिन बॉलर है एंड फर्स्ट बॉलिंग में डेफिनेटली आप साइड में ले सकते हैं। Yash Dayal only GL pick अगर अपफ्रंट मूवमेंट की बात की जाए, एल्स आप इन्हें इग्नोर करेगा। अब चलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ। यहाँ पे Mayank Agarwal expected to be fit, let's see if he is fit and available और नॉट. वर्सेस आरसीबी ठीक ठाक एवरेज, बट, uh, जितना भी खेला है इन्होंने अब तक इन द टूर्नामेंट, एनकरेजिंग साइंस तो नहीं कहूंगा मैं। सो बेस टीम में तो सीधा लेना इन्हें मुश्किल होगा। ट्रेविस हेड इंटरेस्टिंगली जितने जितने भी गेम्स उन्होंने खेले हर गेम में 20 के नीचे एक चांस दिया है एंड हर बार कुछ ना कुछ गड़बड़ सामने वाली टीम ने की है, या तो कैच छोड़ दिया है तो डीआरएस नहीं लिया। सो लेट्स सी इस गेम में देते हैं कि नहीं। And Siraj will be waiting to take that wicket. And interesting बात एक और, मयंक अग्रवाल एंड ट्रेविस हेड दोनों ने अपने करियर्स की स्टार्टिंग और शुरुआत आरसीबी से ही की थी एंड हमें पता है कि जब ये पुराने प्लेयर्स आरसीबी के सामने आते हैं तो क्या हो जाता है इन्हें। अभिषेक शर्मा बहुत ही ज़्यादा अच्छे फॉर्म में लगे। डोंट बी सरप्राइज कि मे बी एक दो ओवर्स ये कर लें इस गेम में, क्योंकि काफ़ी सारे राइट हैंडर्स सामने वाले टीम में एंड हमने देखा था वर्सेस चेन्नई भी पहला ओवर आके इन्होंने कर दिया, so that's a surprise element. But उसके अलावा फॉर्म अच्छा विद द बैट ही आप फॉर्म के हिसाब से ले सकते हैं। राहुल त्रिपाठी लास्ट गेम में फाइनली एज इम्पैक्ट सब आए, कुछ खास इम्पैक्ट पर बना नहीं पाए। लेट्स सी इस गेम में स्टार्टिंग 11 में जगह मिलते हैं या नहीं है। बट ऑफ कोर्स अभी के लिए numbers at least at Bangalore not not too encouraging. Strike rate अच्छा रहा है यहाँ पे एंड वर्सेस आरसीबी ठीक ठाक नंबर, सो मे बी एक और चांस मिल जाए, let's see. Aiden Markram versus RCB 4 matches में सिर्फ 59 रन्स एंड अगर किसी भी फॉरेनर का स्पॉट अंडर थ्रेट हो सकता है मे बी इनका हो, बिकॉज मार्को यानसन के कुछ अच्छे मैचअप्स है वर्सेस आरसीबी टॉप ऑर्डर, तो मे बी वहां पे इनका स्लॉट आ जाए। और हेनरिक क्लासेन, इन्होंने भी अपनी करियर की शुरुआत आरसीबी के सामने की थी एंड इंटरेस्टिंगली कुछ खराब मैचअप्स हैं इनके इस गेम में। सो लेट्स सी कि जीएल में अगर आपको चांस लेना है विद कार्तिक तो उस सिचुएशंस में आप इनको वहां पे ड्रॉप कर सकते हैं। वर्सेस आरसीबी बहुत ही ज्यादा अच्छे नंबर्स, 2 मैचेस में 136 रन, सो ये बन जाते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस, क्योंकि जो मैचअप्स है उसमें से कुछ मैचअप्स ऐसे हैं कि मे बी वो प्लेयर्स इस गेम में उतरे ही ना। शाहबाज अहमद, इन्होंने भी आरसीबी के लिए खेला है पहले एंड 6 मैचेस सिर्फ 36 रन, एक भी विकेट नहीं है बैंगलोर। बट अगर मैंने कहा वो जो स्लोनेस है ट्रैक में अगर आ जाती है तो इनका रोल बनेगा with the bat and with the ball. And याद रखिए सामने वाली टीम में टॉप ऑर्डर के अलावा जो ओपनर्स है उसके बाद कुछ खास लेफ्ट हैंडर्स है नहीं, तो वहां पे इनका रोल बिल्कुल बन सकता है। मैंने नीतीश रेड्डी एंड अब्दुल समाद इन दोनों के कार्ड्स ऐड नहीं किए, एज ना इन्होंने एच टू एच खेला है ना वेन्यू पे खेला है, तो वहां से आपको कुछ खास इंसाइट मिलेगा नहीं। वॉशिंगटन सुंदर ये भी खेल चुके हैं for RCB and versus RCB एक मैच में एक wicket, at Bangalore 9 matches 9 wickets and 62 run, so कुछ वैल्यू आपको दे सकते हैं इन, बट क्योंकि डिफेंसिव काइंड ऑफ बॉलर है डायरेक्टली आपकी बेस्ट टीम में आप नहीं ले पाओगे। Pat Cummins 7 matches 8 wickets and at Bangalore 5 matches 7 wickets, definitely आप बेस्ट टीम में रख सकते हैं। अब तक इनका परफॉर्मेंस काफी ठीक ठाक रहा है एंड विद द बैट भी आपको वैल्यू दे के जाएंगे।
भुवनेश्वर कुमार ये भी आरसीबी के लिए खेल चुके हैं। सो आप जब प्लेइंग 11 की शीट पे वापस जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं, एटलीस्ट 5-6 प्लेयर्स अब तक मैं आपको बता चुका हूँ। इनका में भी आपको उतना कुछ पता ना हो, एज ये जब खेले थे उन्हें कुछ खास मौका वहां पे मिला नहीं था। But versus RCB 22 matches 18 wickets and यहाँ पे 12 मैचेस में 12 विकेट्स। तो जो कंडीशंस है खास इन्हें हेल्प करेगी नहीं, बट फर्स्ट बॉलिंग में आपको थोड़ी डेथ में वैल्यू दे सकते हैं। Same for Natarajan, only if is bowling first में कंसिडर करूंगा, बॉलिंग सेकंड में लेना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, ये विकेट टेकिंग वेन्यू तो है ही नहीं। Mayank Markande if is bowling first you can consider, rather if is bowling second you can consider, क्योंकि पॉसिबल है कि अगर एक बहुत बड़ा स्कोर सेट हो जाए अंडर प्रेशर ये कुछ विकेट्स ले पाए। Umran Malik unlikely to play. Matchups की बात की जाए यहाँ पे तो जैसे मैंने कहा टॉम करन का एक मैचअप है versus Heinrich Klaasen, 6 of 7 and 2 bar out किया है। डोंट बी सरप्राइज कि टॉम करन को मे बी भी एक स्लॉट मिल जाए यहाँ पे, लेट्स सी, क्योंकि टॉम करन, लॉकी फर्गसन दोनों बेंच पे बैठे हुए हैं। लेट्स सी अगर एक मौका मिलता है कि नहीं। Maxwell versus Natarajan 32 of 30 and 3 dismissals. Will Jacks versus Marco Jansen 26 of 19 and 4 dismissals, and Marco ने विराट को भी थोड़ा परेशान किया है। Abhishek versus Maxwell 0 of 3 and 1 dismissal. तो बहुत ऐसे मैचअप्स है कि मे बी इस गेम में एक्टिवेट हो ही ना। सो अगेन अब batters game is likely on the card, so without wasting any further time बनाते हैं हमारी आज की फैंटेसी टीम। तो बात करें हमारी आज की फैंटेसी टीम की, in the keeping section Heinrich Klaasen बनेंगे एक straight forward choice. In the batting section Virat Kohli, Travis Head, Faf du Plessis, Abhishek Sharma. जैसे मैंने कहा रिस्क डेफिनेटली बनता है on one between Abhishek and Travis, क्योंकि सिराज का वहां पे रोल बिल्कुल बन सकता है, इस बात का ध्यान रखिए। And the allrounders Aiden Markram, Glenn Maxwell, Will Jacks, one between Maxwell या ग्रीन खेलेंगे तो जो भी खेलेंगे दोनों में से एक को वहां पे ले लेंगे। नीतीश ने लास्ट गेम में अच्छा किया, डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। And Shahbaz Ahmed GL pick. Marco Jansen अगर खेलते हैं तो बेस टीम में सीधा आ जाएंगे। पैट कमिंस, रीस टॉपली होंगे इस सेक्शन से स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स। अगर नटराजन पहले डालते हैं तो आप इन्हें भी ले सकते हैं, एल्स यहाँ से आप बैटिंग सेक्शन से एक और पिक यहाँ पे कर सकते हैं, समवन लाइक रजत पाटीदार, जो आपको काफी वैल्यू दे सकते हैं। So let's see last slot में कौन खेलेंगे, काफी इंटरेस्टिंग होगा यहाँ पे, बिकॉज पूरी अब तक टीम यहाँ पे भरी नहीं। कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ वाइल डिस्कसिंग इंडिविजुअल प्लेयर्स, तो अगर आपने वो नहीं सुना अभी जाके सुन लीजिए, क्योंकि बहुत लोग सिर्फ यहाँ तक आते हैं वीडियो स्क्रॉल करने। एंड टेलीग्राम का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। रिमेंबर कि सीरीज लीडर बोर्ड भी चल रहा है mymaster11, तो ज्यादा से ज्यादा टीम बनाई है एंड वहां पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेट्स आल्सो क्विकली डिस्कस कि जीएल में कौन से प्लेयर्स को आप किस सिचुएशन में ले सकते हो, ड्रॉप कर सकते हो। So one between Travis and Abhishek पे बिल्कुल रिस्क लीजिए, सिराज इज बॉलिंग फर्स्ट। उसके अलावा यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में अगर त्रिपाठी लोमरोर पहले बैटिंग करते हैं तो definitely players worth considering for you. In the allrounder section Nitish Kumar Reddy if is batting first, Marco Jansen in both situations, Tom Curran if bowling first, Washington Sundar if bowling second.
एंड बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो भुवी या नटराजन जो भी पहले डालते हैं, Siraj of course if he is bowling first and Jaydev Unadkat if he is bowling first ठीक ठाक चॉइस बन सकते हैं, एंड मयंक मार्कंडे बॉलिंग सेकंड। तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Do remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates, and bell icon जरूर हिट करिए ताकि आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। See you all very.